नमस्कार। जब काम में खुशी न मिले तो क्या करें? कभी-कभी क्या होता है, काम होता है, रूटीन का काम होता है, तो लोगों को बोरियत फील होती है। रोज जाना, रोज आना, कुछ नयापन नहीं होना, एकदम बोरियत फील होना। लोग कहते हैं सर इंटरेस्ट का काम होता है, सब कुछ अच्छा होता है, लेकिन फिर भी काम में बोरियत फील होती है, क्या करें? अगर आपको भी अपने काम में बोरियत फील हो रही है ना, तो ये करना, बोरियत दूर हो जाएगी और आप भी एक अच्छे एनर्जी, एनर्जेटिक रूप में अपना काम कर पाएंगे। नंबर वन, सक्रिय रहें। अब सक्रिय कैसे रहना है? एक शारीरिक रूप से भी सक्रिय रहना है। सुबह उठना, आराम से योग करना, व्यायाम करना, एक्सरसाइज करना, अपने शरीर को अच्छी एक्सरसाइज करें, इससे आप एक एनर्जी रहेगी, एक पॉजिटिव एनर्जी आपके अंदर आएगी। वरना अगर आप क्या सुबह आठ बजे उठ रहे हो, आराम से कर रहे हो और फिर आराम से धीरे धीरे ऑफिस जा रहे हो, तो उसमें आपके अंदर एक एनर्जी पैदा नहीं होगी, आपके अंदर एक जोश जुनून पैदा नहीं होगा। आप जो कार्य कर रहे हो उसमें अगर आपको खुशी चाहिए, सकारात्मकता चाहिए, एक नई एनर्जी चाहिए, तो सुबह जल्दी उठें, एक्सरसाइज करें, योग करें और अपने शरीर को गतिशील रखें। जितना ज़्यादा अपने शरीर को गतिशील रखोगे ना, उतना ज़्यादा आप एनर्जी फील करोगे। सेकंड, लोगों से जुड़े। अगर आपको अपने काम में इंटरेस्ट लाना है, अपने काम में खुशी लानी है, तो अपने काम से रिलेटेड नए नए लोगों से जुड़ते जाएं। उनके क्या आइडियाज़ हैं, उनके क्या विचार हैं, उनकी क्या थिंकिंग है, आप सोचते रहें और उनसे बात करते रहें। अगर आप नए नए लोगों से जुड़ोगे, उनकी नई नई बातें जानोगे, उनके क्या विचार है यार, और वो क्या प्लानिंग कर रहे हैं और वो आगे क्या सोचते हैं, तो आपको भी अंदर एनर्जी आएगी, आपको भी अंदर सोच एकदम पॉजिटिव एनर्जी आएगी, यार नहीं यार वो ये करने जा रहा उस फील्ड में जो मेरा फील्ड में, तो मुझे भी ऐसा करना चाहिए। आपका जो फील्ड है उसमें जो, जो भी है नए नए लोग, उनसे आप जुड़ते जाएं। इससे आपको काम में एक क्यूरियोसिटी पैदा होगी और आपको अपने काम में लगन पैदा होगी और एक आपको भी उत्साह पैदा होगा। नया सीखते रहे। ध्यान रखना, अगर आप रूटीन का काम कर रहे हो और आप उसमें कुछ नया नहीं सीख रहे हो, तो वो काम डेफिनेटली आपके लिए बोरिंग होगा। आपका वर्क है, आपको सब कुछ आता है, फिर भी उसमें कुछ नया सीखते रहे, कुछ नया नया उसमें ऐड करता रहे, नई नई इनोवेशन करते रहे। अगर आप अपने कार्य में कुछ नया करोगे तो वहाँ से कुछ नया निकल के आएगा और आपको खुद के अंदर से कुछ डिफरेंट करने का मौका मिलेगा। तो अपने वर्क जो भी हो उसमें रोज कुछ न कुछ थोड़ा सा नया करता रहे, नया सीखता रहे।
फोर्थ, वर्तमान में जिए। बहुत से लोग क्या करते हैं, अपना कार्य करते हैं और भविष्य में जीते, अरे यार मैं ऐसा करूँगा वैसा करूँगा, और फिर ऐसा नहीं होता है तो दुखी होते हैं, हताश होते हैं, निराश होते हैं। अपना जो भी वर्क है उसको प्रेजेंट में जिए, वर्तमान में जिए, जो होगा जो अच्छा होगा, और अपने वर्क में हंड्रेड परसेंट देते रहे। कभी भी ख्याली पुलाव और वर्तमान में जीना सीखिए और पास्ट को लेकर रोना मत रोइए। पास्ट में जो हुआ उसको भूल जाए, वर्तमान में जीना सीखिए। फिफ्थ, सकारात्मक रहे, पॉजिटिव रहे। अपने काम को लेकर हमेशा पॉजिटिवनेस रखनी है। अगर आपको अपने काम के लिए अगर नेगेटिव थिंकिंग होगी, नेगेटिव सोच होगी, तो आपको अपने काम में कभी खुशी नहीं मिलेगी। हमेशा एक उदास मुंह से ही आप वर्क करने जाओगे। आप सोचोगे क्या है यार, जा रहा हूँ मैं। अपने कार्य में हमेशा पॉजिटिव सोच सोच रखें और पॉजिटिव थिंकिंग रखें। यही पॉजिटिव सोच आपको अपने काम में खुशी दिलाएगी, आपको अपने काम में कुछ नया करने की प्रेरणा देगी। अस्वस्थ आदतों से दूर रहें। ऐसी आदतों से दूर रहना जिससे आपके शरीर को नुकसान हो, जैसे शराब हो गया, गुटखा हो गया, जुए हो गए, और ऐसी कोई बुरी आदतें हैं जो आपको डैमेज कर सकती है, ऐसी आदतों से दूर रहना। वरना आप गुटखे, शराब, खैनी ये खाओगे तो फिर आपको अपने काम में खुशी कैसे मिलेगी? आपको अपने काम में खुशी नहीं मिलेगी। आप हमेशा उदास रहोगे, दुखी रहोगे। इसलिए अस्वस्थ आदतों से भी दूर रहना। तो ये कुछ ऐसी आदतें हैं जिससे आप अपना कर अपने काम में खुशी पैदा कर सकते हो, एक उत्साह पैदा कर सकते हो, एक जोश जुनून वापस पैदा कर सकते हो, अगर आपको अपने काम में बोरियत फील होती हो तो।